गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। इस वीडियो में मैं आपके लिए इडियम्स और फ्रेजेस का पार्ट सेकंड लेके आया हूँ। डॉक्यूमेंट की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है स्टडी विद रवि ठाकुर। तो मैं वहाँ पे ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ पार्ट 19 तक, तो वहाँ आप इसकी पीडीएफ चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला इडियम है आज का फॉल बैक। फॉल बैक का मतलब होता है टू टर्न और मूव बैक, हार मान लेना, किसी से भी, किसी स्थिति से भी, परिस्थिति से हार मान लेना या किसी से भी हार मान लेना, तो उसको बोला जाएगा फॉल बैक। अगला इडियम है turn up one's nose at. इसका मतलब होता है टू रिजेक्ट और डिस्पाइसेस, मतलब किसी को नकार देना या किसी को नीचा समझना, तुच्छ समझना, तो उसको बोला जाएगा turn up one's nose at. Next, turn one's head. इसका मतलब होता है to feel proud in a way that other people find it annoying, मतलब घमंड करना बहुत ज्यादा, किसी की किसी चीज के भी ऊपर, अपनी बात के ऊपर रूप का घमंड करना, ज्ञान का घमंड करना, किसी भी तरह से घमंड करना, तो उसको बोला जाएगा टर्न वंस हेड। अगला है हाई एंड ड्राई। इसका मतलब होता है नेग्लेक्टेड, या हम बोल सकते हैं टू लीव समवन हेल्पलेस, किसी को नकारना या किसी को इग्नोर करना, किसी को अकेला छोड़ना, तो उसको बोला जाएगा high and dry. Next, take for granted. इसका मतलब होता है टू एक्सेप्ट रेडिली, या हम बोल सकते हैं to presuppose as certainly true. कोई भी बात मान के चलना कि ऐसा होगा तो ऐसा ही होगा, पहले ही कोई अपनी अपनी तरफ से ही बात कोई मान के चल लेना, तो उसको बोला जाएगा टेक फॉर ग्रांटेड। नेक्स्ट है मिन्स मैटर्स। इसका मतलब होता है टू कंफ्यूज इश्यूज, और हम बोल सकते हैं टू मिक्स फैक्ट्स, तथ्यों को मिक्स करना, सभी बातों को मिक्स कर देना जिससे कि सच्चाई का पता ना, ना लगे, भ्रमित करना किसी को भी, कि उसको सच्ची बात पता ना लगे, तो उसको बोला जाएगा mince matters. Next, currying favour with. इसका मतलब होता है इनग्रेशिएटिंग और trying too hard to get please somebody, किसी की खुशामद करना, कृपा का पात्र बनना, कोई काम करवाना हो किसी से तो उसकी खुशामद करना, उसको बोला जाएगा currying favour with. Next, set one's face against. इसका मतलब होता है अपोज स्ट्रांगली, किसी पर्सन का या किसी बात का बहुत ज्यादा कड़ाई से विरोध करना, उसको बोला जाएगा set one's face against. Next है storm in a tea cup. इसका मतलब होता है commotion, angry worry over a trivial matter, मतलब छोटी सी बात, कोई छोटी सी बात है, बहुत बड़ा पतंगड़ बना देना उसका, छोटी सी बात पर शोरगुल करने लगना, उसको बोला जाएगा स्टॉर्म इन टी कप। और आज का अंतिम मीडियम है पुटिंग वंस फुट डाउन। इसका मतलब होता है असर्टिंग वंस अथॉरिटी, या हम बोल सकते हैं टेक अ फर्म स्टैंड, एकदम बिल्कुल डिटरमाइंडेड कोई भी कदम उठाना है, पुरजोर कोशिश करना किसी भी काम के लिए, तो उसको बोला जाएगा पुटिंग वंस फुट डाउन। तो ये आज का अंतिम मीडियम है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट थर्ड के साथ। तब तक के लिए Thank you, thanks for watching.